आखिर परशुराम जी का सबसे शक्तिशाली शिष्य कौन था? परशुराम जी के 3 शिष्य थे और उन तीनों ने ही उनसे अस्त्र शस्त्र भी ग्रहण किए थे। कौन थे वो 3 योद्धा और उन तीनों में से कौन अधिक शक्तिशाली था, ये जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। नंबर 3, karn. suryaputra karn निस्संदेह एक शक्तिशाली योद्धा थे। कवच और कुंडल के साथ उनका जन्म हुआ था। परशुराम जी का शिष्य रहते उन्होंने अनेक दिव्य अस्त्रों का ज्ञान अर्जित किया था और उन्हीं से ही विजय धनुष भी प्राप्त किया था। परशुराम जी से ब्रह्मास्त्र और भार्गव अस्त्र का ज्ञान लिया था। उन्होंने कुरुक्षेत्र युद्ध के पूर्व भी अनेक युद्ध लड़े थे। Mahabharat के कई प्रमाणित अनुवादित संस्करण के अनुसार उन्होंने एक ही रथ पर सवार होकर विजय प्राप्त भी की थी, जिनमें जरासंध, रुक्मी आदि और भी कई योद्धाओं को पराजित किया था। कुरुक्षेत्र युद्ध में उन्होंने अति शक्तिशाली राक्षस घटोत्कच को वास्तविक शक्ति चलाकर मार गिराया था। अर्जुन को छोड़कर उन्होंने बाकी सभी पांडवों को पराजित किया था। उनका अर्जुन के साथ हुआ अंतिम युद्ध सबसे प्रलयंकारी माना जाता है। शाप मिलने के बावजूद भी वह अर्जुन पर ब्रह्मास्त्र चलाने में सफल हो गए थे और उन्होंने लगभग अर्जुन को मार ही दिया था। suryaputra karn निश्चित ही द्वापर युग के शीर्ष योद्धाओं में से एक थे। नंबर 2, गुरु dronacharya. परशुराम जी ने गुरु द्रोण को प्रयोग, रहस्य तथा संहार विधि सहित संपूर्ण अस्त्र शास्त्रों का ज्ञान प्रदान किया था तथा संपूर्ण धनुर्वेद का भी उपदेश दिया था। वह सब ग्रहण करके द्रोण अस्त्र विद्या के पूरे पंडित हो गए थे। परशुराम जी से उन्हें ब्रह्मास्त्र प्राप्त हुआ था। अग्निवेश मुनि ने उन्हें आग्नेयास्त्र की शिक्षा दी थी। विष्णु जी ने वरदान स्वरूप उन्हें नारायणास्त्र दिया था। इनके अतिरिक्त गुरु द्रोण के पास इंदिरास्त्र, वरुणास्त्र आदि जैसे और भी बहुत से अस्त्र थे। कुरुक्षेत्र युद्ध में किए गए प्रदर्शन की ही बात करें तो कौरव पक्ष में dronacharya के समान किसी का भी प्रदर्शन नहीं था। उन्हें युद्ध के 11वें दिन कौरव सेना का सेनापति बनाया गया था। उन्होंने बड़े बड़े पांडव पक्ष के योद्धा जैसे राजा विराट, कुंती भोज, दृष्टि केतु, द्रुपद, सत्यजीत, संख्या आदि जैसे लगभग 25 महारथियों को मार डाला था। द्रोण ने कई बार अर्जुन के धनुष की प्रत्यंचा को काट डाला था। श्री krishna अर्जुन से कहते हैं, जब तक गुरु द्रोण के हाथों धनुष होगा तब तक उनको हराना नामुमकिन है, इसीलिए गुरु द्रोण को हमें छल से मारना होगा। यह पांडवों की रणनीति कहें या छल, जिस कारण उनका वध हो गया, नहीं तो उनको रोकना असंभव सा हो गया था। नंबर 1, पितामह भीष्म। देवव्रत भीष्म ने अपनी आरंभिक शिक्षा भिन्न भिन्न गुरुओं से अर्जित की थी, जैसे कि देवगुरु बृहस्पति से उन्होंने दंडनीति, दैत्य गुरु शुक्राचार्य से उन्होंने राजनीति, ब्रह्म ऋषि वशिष्ठ जी से उन्होंने वेदों का ज्ञान लिया था। ऋषि च्यवन से उन्हें आयुर्वेद, संत कुमार से उन्हें मानसिक तथा आध्यात्मिक विज्ञान सीखा था और परशुराम जी से उन्होंने युद्ध, कला, अस्त्र, शस्त्र, विद्या और धनुर्वेद का संपूर्ण ज्ञान अर्जित किया था।
अपने पिता शांतनु की मृत्यु के बाद भीष्म जी ने किसी समय अत्यंत क्रोध में भरकर एकमात्र रथ की सहायता से अकेले ही सब राजाओं को जीत लिया था। रोष में भरे हुए कुरुश्रेष्ठ भीष्म ने उस समय बहुत से राजाओं को मार डाला था। एक समय उन्होंने काशी नरेश की पुत्री को अकेले ही अगवा कर लिया था और वहां उपस्थित सभी राजाओं को पराजित कर दिया था। परशुराम जी के साथ उनका भीषण युद्ध हुआ था जो 23 दिन तक चला था, जिसमें उन्होंने भगवान परशुराम जी को परास्त कर दिया था। वे कुरुक्षेत्र युद्ध कभी अपनी पूरी क्षमता के साथ लड़ी ही नहीं और विवशता में जब युद्ध के 9वें दिन उन्होंने अपना प्रचंड रूप दिखाया था तो प्रभु श्री कृष्ण को भी अपना प्रण तोड़कर शस्त्र उठाना पड़ीच गया था। उन्होंने प्रत्येक दिन 10,000 सैनिकों तथा 1,000 रथ योद्धाओं का वध किया था। भीष्म जी के सेनापति रहते पांडव किसी भी बड़ी डेढ़े कौरव योद्धाओं का वध नहीं कर पाए थे। यही नहीं, अपनी मृत्यु का रहस्य भी उन्होंने स्वयं ही पांडवों को बताया था। पितामह भीष्म निश्चित ही अन्य सभी परशुराम जी के शिष्यों से अधिक शक्तिशाली थे और उन्हें युद्ध का अनुभव भी बाकी सबसे अधिक था। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। जय श्री कृष्ण।